When he talks with elderly people, he is either unduly forward or else so unduly shy that he appears ashamed of his very existence. अब यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि जब भी वो बड़े लोगों से बात करता है तो या तो वो क्या होगा, घबराहट की वजह से बिल्कुल ढीठ हो जाता है, या वो मतलब कि बेचैन होकर शर्मिंदा फील करने लग जाता है और उसे अपने एग्जिस्टेंस पे, अपने एग्जिस्टेंस पे मतलब कि अपने अस्तित्व पर यहाँ पर उसे शर्मिंदगी, अशेम्ड मतलब शर्मिंदगी फील होने लग जाती है। समझ में आया यहाँ तक? बेसिकली वो यही कहना चाहती है कि जो 14 ईयर का आ, लड़का होता है वो बहुत अजीब सा होता है, उसके अंदर जो भी चेंजेस आते हैं ना, मतलब ना वो बीच का हो जाता है, ना वो छोटे बच्चों में रहा ना वो बड़े बच्चों में रहा। अब ना वो बड़ों के साथ बैठ सकता है ना वो छोटों के साथ बैठ सकता है, और उस चीज को लेकर उसकी जो खुद की एग्जिस्टेंस होती है, सब बड़ों के बीच में बैठेगा, तेरी की उम्र क्या है अभी, है यहाँ पे क्यों बैठा है, बड़ों की बातों में क्यों बैठा है, क्या मतलब है तेरे को, छोटे बच्चों से खिलाते नहीं कि तब बड़ा भैया है हमारे साथ कौन खेलेगा। तो खुद की एज के लोग हो तो, तो ठीक है, अदरवाइज उसके लिए वो खुद की एज बहुत ही ज्यादा अजीब सी होती है। ठीक है, तो ये बात वो यहाँ पे हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं। Yet it is this very age when in his heart of a hearts a young lad most craves for recognition, uh, recognition and love, and he becomes the devoted slave of anyone who shows him consideration. अब यहाँ पर वो कह रहे हैं जब इस उम्र में उसके दिल में आ, मतलब कि क्या चीज़ होती है कि उसे कोई भी प्यार मिले, कोई भी इंसान उसको बहुत ज़्यादा प्यार करे, वो प्यार की क्रेविंग, क्रेविंग मतलब उसको चाहिए होता है प्यार, ठीक है, कोई भी चीज़ की क्रेविंग होती है मतलब हमें उस चीज़ की नीड है, ठीक है। तो वो कह रहा है उसे प्यार और पहचान जो है वो उस एज में चाहिए होती है। रिकॉग्निशन मतलब पहचान, तो क्या चाहिए होता है उसे, प्यार और पहचान जो है वो इस उम्र में चाहिए होती है। और जो कोई भी इंसान उसको ये चीजें देता है, डिवोटेड मतलब वो अपने आप को समर्पित कर देता है, एक तरीके से दास बना देता है खुद का, जो भी उसे इस तरीके की कंसिडरेशन देगा, जो भी उसको प्यार करेगा, जो उसको अटेंशन देगा, जो कर, मतलब जो भी उसकी तरफ मतलब कि ऐसा दिखाएगा ना, उसे इंपॉर्टेंस देने की कोशिश करेगा, वो भाई उसका फैन हो जाएगा, उसका दास बन के भी रह लेगा वो। इस तरीके की एज ये होती है। But none dare openly love him, for that would be regarded as undue indulgence and therefore bad for the boy. लेकिन कोई भी खुले रूप से उस पर प्यार नहीं दर्शाता है क्योंकि उसे अनुचित माना जा सकता है। क्या माना जा सकता है? अनुचित जो है वो माना जाता है। और उस लड़के के लिए ये जो चीज है therefore bad for the boy, मतलब कि यहाँ पर कह रहे हैं कि regarded as undue indulgence and therefore bad for the boy, कि कह रहे हैं कि इस तरीके का अगर किसी कोई इसको प्यार दिखाता है, कंसिडरेशन दिखाता है, तो वो उस लड़के के लिए अच्छा नहीं माना जाता। So what with scolding and chiding, he becomes very much like a stray dog <laughs> that has lost his master. और इस उम्र में और इस डांट फटकार और मतलब जो भी चीज़ें उसको चलती रहती है सारा दिन, तू ऐसा है तू वैसा है, ये वो ये वो बोलते रहते हैं लोग, तो इस डांटने में फटकारने में वो बिल्कुल एक आवारा कुत्ते के समान हो जाता है, जिसका समझ लो कि मालिक जो है वो उसको छोड़ कर चला गया है। कुछ इस तरीके की हालत हो जाती है उसकी, जो यहाँ पर ये कहना चाहते हैं। For a boy of 14 his own home is the only paradise. और उस 14 साल के लड़के के लिए उसका जो खुद का घर है वो एक स्वर्ग के समान हो जाता है। किसके समान हो जाता है? पैराडाइज के लिए। भाई मुझे कहीं नहीं जाना, किसी अनजान आदमी में नहीं जाना, मेरी हालत जो है वो एक आवारा <laughs> कुत्ते की तरह हो गई है, तो मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं घर पे ही रहूंगा। इसीलिए उसका घर जो है उसे सबसे अच्छा लगता है। ठीक है। To live in a strange house with strange people is little short of, uh, torture, while the height of bliss is to receive the kind looks of women and never to be slighted by them. अब यहाँ पर वो कह रहा है कि एक अजनबी के घर में अजनबियों के साथ रहना एक छोटे से अत्याचार के समान है। लिटिल शॉर्ट ऑफ टॉर्चर मतलब समझ लो कि एक थोड़े बहुत अत्याचार की तरह ही वो चीज है, राइट राइट? और हम कह सकते हैं कि किसी भी स्त्री के द्वारा, यहाँ पर बोल रहे हैं ना कि kind looks of women and never to be slighted by them, कि भाई किसी स्त्री के द्वारा प्यार से बात या व्यवहार किया जाना उसके लिए एक परम, मतलब कि बहुत ही अलग लेवल का प्लेजर और सेटिस्फैक्शन और खुशी जो होती है वो होती है। लेकिन ठीक है, हम कह सकते हैं कि वो जो परमानंद और वो जो चरम सीमा होती है उनकी, उसके द्वारा भी उसका जो हम कह सकते हैं तिरस्कार, अ, नहीं किया जाना चाहिए। वो कह रहा है कि to live in a strange house, कि एक अजनबी घर में रहना, विद स्ट्रेंज पीपल, अजनबी लोगों के साथ रहना, is little short of torture, ये एक तरीके के टॉर्चर के समान है। While the height of bliss, जबकि जो परम आनंद की जो सीमा है, receive the kind looks of women, की भाई एक औरत है कोई, उसकी दयालु भरी नजरें, दया भरी नजरें उसके ऊपर गिर जाए, and never to be slighted by them, लेकिन उसको भी अच्छा जो है वो नहीं माना जाता। ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ जो है वो कही जा रही है। अलग ही भाई यहाँ पर तो दुख की बात हो गई। 14 ईयर, आप लोगों में से कौन-कौन 14 ईयर की एज का है और ये सभी चीज़ें फेस कर रहा है, जल्दी से बताओ कमेंट करके, हमें पता तो चले क्या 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 दिक्कतें आ रही हैं आप लोगों को ऐसी। अगर कोई 14 एज का है, 14 ईयर्स की एज का यहाँ पर है तो It was anguish to Phatik to be the unwelcome guest in his aunt's house, despised by his elderly women and slighted on every occasion. यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि फटीक के लिए ये क्या था, एक तरीके की एंग्विश मतलब पीड़ा थी। फटीक के लिए ये एक तरीके की क्या थी, पीड़ा थी। क्या चीज पीड़ा थी? To be the unwelcome guest, की बिन बुलाया हुआ एक मेहमान जो है वो उसकी मामी के घर में बन गया था। And despised by this elderly woman and slighted on every occasion. यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि अपनी मामी के घर में वो बिन बुलाया मेहमान बन गया था और हर मौके पर इस बुजुर्ग औरत द्वारा तिरस्कृत किया जाता था। डिस्पाइज्ड मतलब उसकी बेइज्जती, फटकार, डांट जो है वो उसको लगाई जाती थी। If she ever asked him to do anything for her, अगर वो कभी भी कहती थी कुछ भी करने के लिए उसको खुद के लिए, he would be so overjoyed that he would overdo it. तो वो इतना खुश हो जाता था कि अच्छा इसने मुझे काम बताया खुद के लिए कुछ करने को, तो वो इतना खुश हो जाता था, इतना खुश हो जाता था कि वो उसको बहुत ज्यादा काम कर दिया करता था। And that she would tell him not to be so stupid but to get on with his lessons. लेकिन वो उसे क्या कहती थी फिर? फिर वो उसे क्या कहती थी? वो उसे बताती थी कि बेवकूफ मत बनो बल्कि अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो।
The cramped atmosphere of neglect in his aunt's house oppressed Phatik so much that he felt that he could hardly breathe. अब यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, जो ये क्रैम्प्ड एटमॉस्फेयर था, जो ये तंग कर देने वाला, इतना ज्यादा परेशान कर देने वाला एटमॉस्फेयर मतलब वातावरण था, कहाँ पर? उसकी मामी के घर पर। आंट्स हाउस यहाँ पर क्या है? उसकी मामी के घर पर। ऑप्रेस्ड फटीक, उसने बहुत ज्यादा परेशान, उत्पीड़न एक तरीके से दबा दिया था फटीक को इतना ज्यादा इस हद तक that he felt that he could hardly breathe. और जहाँ पर उसे इस तरीके का फील हो रहा था कि जैसे वो सांस भी नहीं ले पा रहा है, मतलब इतना ज्यादा दबाव, प्रेशर, ऑप्रेशन उसको वहाँ पर फील होने लगा था। इतना गंदा वातावरण वहाँ बना दिया था, इतना तंग कर दिया था उसकी मामी ने उसको। He wanted to go out in the open country and fill his lungs and breathe freely. वो क्या करना चाहता था? वो बाहर जाना चाहता था शहर में, उस देश में वो बाहर जाना चाहता था और अपने फेफड़ों को मतलब कि भरना चाहता था। किससे? हवा से, फ्रेश एयर जो है वो फील करना चाहता था, फ्रीली ब्रीथ करना चाहता था, मतलब कि वो दबाव में वहाँ पर और नहीं रहना चाहता था, वो खुले आम स्वतंत्र तरीके से वहाँ पे बच्चों घूमना चाहता था। ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा ऑप्रेस्ड फील कर रहा था, बहुत परेशान फील कर रहा था वहाँ पे, है ना। But there was no open country to go. Surrounded on all sides by Calcutta houses and walls, he would dream night after night of his village home and long to be back there. <clears throat> अब वो कह रहा है कि यार शहरों में कैसा माहौल होता है, सारी जगह बिल्डिंग्स ही बिल्डिंग्स, रोड्स बनी हुई हैं, बिल्डिंग ही बिल्डिंग, घर बने हुए हैं बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे, आप खुल के सांस ही नहीं ले सकते हो, इतना पोल्यूशन है ना, अजीब सी, अजीब सा माहौल होता है। वहीं आप देखोगे एक गांव का एटमॉस्फेयर वो बहुत अच्छा होता है। तो वो कह रहा है कि लेकिन यहाँ बाहर कहीं खुला तो ऐसा था ही नहीं जैसा हमारे गांव में होता था, ठीक है। Surrounded on all sides of Calcutta houses, वो किस चीज से घिरा हुआ था? चारों तरफ वो कलकत्ता के घरों से और दीवारों से घिरा हुआ था। And he would dream night after night of his village home and long to be back there. अब वो क्या सपने देखता था? रात दर रात वो यही सपने देखता था अपने गांव के घर के, and long to be back there. Long मतलब यहाँ पर क्या है, उसकी इच्छा होती थी। लॉन्ग यहाँ पे क्या होते हैं, कोई भी आपकी तीव्र इच्छा होती है ना, उसे हम बोलते हैं लॉन्गिंग। तो long to be back there मतलब कि उसे बहुत ज्यादा इच्छा होती थी वहां पर उसी गांव में जहां पर उसका घर है वहां पे जाने की। He remembered the glorious meadow where he used to fly his kite all day long, the broad river bank where he would wander about the livelong day singing and shouting for joy, the narrow brook where he could go and dive and swim at any time he liked. क्या बोल रही है यहाँ पे? ही रिमेम्बर्ड, उसे याद है वो दिन, the glorious meadow. Glorious meadow मतलब कि इतनी जो बहुत बहुत बढ़िया कहने की कोशिश कर रहा है एक तरीके से, आ, हम कह सकते हैं कि <clears throat> एडजेक्टिव यूज किया है उसने। मीडो क्या है? हरे मैदान। तो वो यहाँ पर क्या कह रहा है कि वो जो इतने बढ़िया हरे हरे, ग्लोरियस मतलब यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि जो शानदार, किस तरीके के शानदार हरे मैदान थे वो उसे आज भी याद है, जहां पर he used to fly his kite, जहां पर वो क्या करता था, अपनी पतंग उड़ाया करता था ऑल डे लॉन्ग, पूरे पूरे दिन पतंगे उड़ा रहे हैं वहां पे। द ब्रॉड रिवर बैंक, वो जो चौड़े चौड़े नट नदी के तट थे, where he would wander about the live long day singing and shouting for joy. अब वो वहां पर क्या कह रहा है कि जो चौड़ी नदी का किनारा था वहां पर वो क्या किया करते थे, वहां वो गाते थे, चिल्लाते थे और खुशी से अपना पूरा दिन बिताया करते थे। लिव लॉन्ग मतलब क्या है यहाँ पर, खुशी से अपना पूरा दिन बिताया करते थे। The narrow brook where he could go and dive and swim at every at any time he liked. अब वो नैरो ब्रूक क्या होती है, बहुत नैरो मतलब तो सकड़ी, तंग, बिल्कुल पतली सी, और ब्रूक मतलब यहाँ पे क्या है, नदी। वो छोटी छोटी नदियां होती है ना, इस तरीके की नदी वहां पर है। और वो कह रहा है कि वो वहां पर जा सकता था एंड डाइव, डाइव मतलब क्या होता है, डुबकी लगा सकता था, and swim at any time he liked, और तैर सकता था किसी भी समय जब भी वो चाहे। ठीक है, तो मतलब अब वो नॉस्टैल्जिक होने की कोशिश कर रहा है बच्चों। कोशिश क्या कर रहा है, वो हो चुका है ऑलरेडी नॉस्टैल्जिक कि उसे अपने गुड ओल्ड डेज यहाँ पर याद आ रहे हैं, पुराने अच्छे दिन कि भाई इतना शानदार हरा मैदान है जहाँ वो सारा सारा दिन पतंग उड़ाता था, चौड़ी नदी के किनारे हैं जहाँ नाचते झूमते गाते थे, जोर जोर से चिल्लाते थे, और वो पतली पतली नदियां याद है जहां वो कभी भी जाकर क्या कर सकता था, तैर सकता था जब वो चाहे। समझ में आया? He thought of his band of boy companions over whom he was disposed. अब यहाँ पर वो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अब उसे किस या, किसकी याद आ रही है? He thought, वो सोच रहा है, किसके बारे में सोच रहा है यहाँ पे? अपने ग्रुप के लड़कों के बारे में। बैंड ऑफ बॉयज मतलब उसका जो ग्रुप था, ग्रुप ऑफ बॉयज जो उसके साथी थे। कंपेनियन कौन होते हैं? उसके जो साथी थे उनके बारे में वो सोच रहा था, जिनके ऊपर वो क्या कर सकता था, डेस्पोस्ड, whom he was despotised, जिनके ऊपर वो अपनी तानाशाही चला सकता था। क्या कर सकता था? तानाशाही चला सकता था, है ना? And above all, the memory of that tyrant mother of his who had such a prejudice against him occupied him day and night. और वो कह रहा है इन सभी से ऊपर याद किसकी आ रही है? उसको अपनी तानाशाह मम्मी की याद आ रही है जो उस पे सारा दिन चिल्लाती थी, डांटती थी। Who had such a prejudice against him, जिनको फटीक को लेकर हमेशा एक पूर्व धारणा थी कि भाई तू तो ना कुछ भी कर सकता है, तेरे पे मुझे यकीन नहीं है। ये क्या होता है? ये प्रेजुडिस होता है। पहले से ही आप किसी के बारे में कोई भी डिसीजन सोच के रखते हो, कोई भी जजमेंट रखते हो कि नहीं ये इंसान ऐसा ही है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? प्रेजुडिस। तो वो कह रहे हैं who had such a prejudice against him, उनकी याद आ रही है, occupied him day and night, और दिन रात ये ही यादें, मतलब उसकी मम्मा की उसको याद ज्यादा आ रही है। A kind of physical love like that of animals. वो कह रहा है कि किस तरीके का प्यार, कि जिस तरीके से तो जानवरों में एक तरीके से प्यार होता है, फिजिकल बॉन्ड होता है। A longing to be in the presence of the one who is loved. उसकी बहुत ज्यादा इच्छा हो रही थी किस चीज की? To be in the presence of the one who is loved. वो कह रहे हैं कि वो अपनी मम्मी से बहुत ज्यादा प्यार करता था, प्यार तो सभी करते हैं ना अपनी मम्मी से, तो वो कह रहा है यहाँ पर कि उसको अपनी माँ की, अत्याचारी माँ की याद आती थी, राइट, जिन्होंने उसके प्रति क्या किया था, एक तरीके से पक्षपात भी किया था कि उन्होंने मक्खन की साइड ली थी और इनकी साइड नहीं ली थी। तो सारा दिन वो यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहा है कि उसे एस, अ, मतलब एक, एक तरीके का जो फिजिकल लव होता है ना एनिमल्स के बीच में, love like that of animals, तो वो कह रहा है उस तरीके का प्यार। A longing to be in the presence of the one who is loved, an inexpressible wistfulness during absence. अब वो कह रहा है कि एक इच्छा कि कोई आपके सामने नहीं है और आप उसे प्यार करते हो, और अगर वो इंसान आपके सामने नहीं है तो वो जो इच्छा होती है उससे मिलने की, वो उसको बार-बार सता रही थी। एंड इनएक्सप्रेसिबल, इनएक्सप्रेसिबल मतलब जिसको हम बयान नहीं कर सकते, क्या नहीं कर सकते, बयान नहीं कर सकते। विस्टफुलनेस मतलब उदासी, कह रहा है इतनी ज्यादा भयंकर उदासी मेरे अंदर छाई हुई थी जिसे मैं बयां भी नहीं कर सकता। ड्यूरिंग एब्सेंस, कि उन वो लोग जब आपके पास नहीं है तो उनकी जो एब्सेंस आपको खलती है कि उस समय आपको वो चाहिए लेकिन वो नहीं है आपके पास, राइट, तो उसकी वजह से वो बहुत ज्यादा उदास फील कर रहा था। A silent cry of the inmost heart for the mother, like the lowing of calf in the twilight, this love which was almost an animal instinct agitated the shy, nervous, lean, uncouth and ugly boy. बहुत ही ज्यादा बेइज्जती कर दी यहाँ पे तो बेचारे की, क्या क्या चीजें बोल दी उसके बारे में। चलिए देखते हैं वो क्या कह रहा है। अ साइलेंट क्राई, एक शांत चीख of the inmost, uh, inmost heart. Inmost heart मतलब अंदरूनी दिल के अंदर एक बहुत भयंकर तरीके से चीख रहा है वो अपनी माँ के लिए। Like the lowing of calf, जैसे एक काफ जो होता है वो क्या करता है, लोइंग मतलब यहाँ पर क्या है, उम, हम कह सकते हैं कि कराहना, ठीक है, विलाप करना, बेसिकली कराहना भी नहीं, हम कह सकते हैं विलाप करना, रोना, ठीक है। इन द ट्वाइलाइट, ट्वाइलाइट के मतलब शाम के टाइम पे। दिस लव, ये प्यार, which was almost an animal instinct, instinct मतलब स्वाभाविक, कि जानवरों में जिस तरीके से ये स्वाभाविक होता है। एजिटेटेड द शाई, एजिटेटेड मतलब उत्तेजित कर दिया, यहाँ पर किसको उत्तेजित कर दिया, एक शर्मीले, नर्वस घबराए हुए, लीन पतले दुबले, अनकाउथ, अनकाउथ मतलब अन-, असभ्य, जो अजीब से कपड़े वपड़े पहनते हैं, ढंग नहीं होता किसी भी तरीके का, असभ्य और अगली मतलब बदसूरत लड़के को परेशान कर रखा था इन सभी चीजों ने। No one could understand it, कोई भी इस चीज को नहीं समझ सकता था। But it preyed upon his mind continually, लेकिन ये चीज उसके दिमाग के चारों तरफ एक तरीके से शिकार कर रही थी और उसको नष्ट कर रही थी, उसके दिमाग को लगातार, कंटिन्यूअली मतलब लगातार बिना रुके हुए, ठीक है। आगे बढ़े, यहां तक का चैप्टर समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
There was no more backward boy in the whole school than Phatik. अब वो क्या कह रहे हैं कि कोई भी पूरे स्कूल में फटीक के जितना बैकवर्ड बॉय मतलब पिछड़ा हुआ, और पिछड़ा हुआ मतलब यहाँ पर क्या है कि पढ़ाई लिखाई में दिमाग नहीं लगने वाला, अच्छे नंबर नहीं आते थे उसके। तो वो ये कह रहे हैं कि देयर वाज नो मोर मतलब उससे ज्यादा, अ, पिछड़ा हुआ बच्चा पूरी क्लास में कोई भी नहीं था, पूरे स्कूल में कोई भी नहीं था। He gaped and remained silent when the teacher asked him a question, and like an overladen ass patiently suffered all the blows that came down on his back. अब वो यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं? वो यहाँ पर कहना चाहता है कि स्कूल में फटीक से ज्यादा पिछड़ा हुआ लड़का कोई भी नहीं था। जब भी अध्यापक जो टीचर थे उससे कोई भी क्वेश्चन पूछा करते थे तो उसका मुंह कैसा रहता था? गेप्ड मतलब यहाँ पर क्या है, मुंह खुला रह जाता था, ऐसे ऐसे करके देखता रहता था। तो ही गेप्ड, मुंह खुला रह जाता था और बिल्कुल साइलेंट मतलब कि शांत वो रहता था। और एक हम कह सकते हैं कि अतिरिक्त बहुत ज्यादा भार से लदे हुए, अ, गधे के समान, एस बोल रहा है ना, ओवरलेडन एस बोल रहा है, तो ओवरलेडन मतलब बहुत ज्यादा भार से लदा हुआ जो गधा होता है उसके समान वो बहुत ज्यादा धैर्यपूर्वक, धैर्यपूर्वक मतलब बिल्कुल शांति से, धैर्य रख के, बिल्कुल पेशेंस से वो सारा भार जो है वो अपने कंधों पर एक तरीके से सहन करता जाता था और उस पर हम कह सकते हैं कि वो चीज उसके ऊपर पड़ती रहती थी। ठीक है, जब सब की सब लड़के, अब वो यहां पर कहेगा कि जब सब की सब लड़के बाहर खेल रहे होते थे, क्या कर रहे होते थे? जब सब लड़के बाहर खेल रहे होते थे, मजे कर रहे होते थे, मस्ती कर रहे होते थे, तो वो जिज्ञासा से क्या किया करता था? खिड़की के पास खड़ा रहता था। यहाँ लिखा है ना कि when other boys were out at play, he stood wistfully by the window and gazed at the roofs of the distant houses. कि जब सभी बच्चे लड़के बाहर खेल रहे होते थे तो वो क्या करता था? स्टूड मतलब खड़ा रहता था, विस्टफुली मतलब बहुत उदासी के साथ, खिड़की के सहारे, एंड गेज्ड और घूरता रहता था, एट द रूफ छत पर, ऑफ द डिस्टेंट हाउस, किन की छतों पर? वो जो दूर दूर घर बने हुए थे ना, उनकी छतों पर वो घूरता रहता था। ठीक है, and if by chance he espied children playing on the open terrace of any roof, his heart would ache with longing. और वो यहां पर कह रहा है कि अगर बाय चांस क्या हो जाता था कि उसके अंदर बहुत ज्यादा एक तो क्यूरियोसिटी बढ़ जाती थी, ठीक है, वो विस्टफुली उन लोगों को देखा करता था, लेकिन जब सब लड़के बाहर खेल रहे होते थे और वो छत पर खड़ा होकर उन्हें देख रहा है और यू नो दूर घरों की जो छत है उन्हें बहुत ज्यादा उस तरीके से मतलब घूर रहा है वहां पर खिड़की के पास खड़े होकर, तो अगर मान लो कि कोई दूसरा बच्चा बाय चांस मतलब संयोग से, तो अगर मान लो कि बाय चांस संयोगवश वह बच्चों को खुली छत पर खेलते हुए देख लेता था तो उसका जो दिल है वो किससे भर जाता था, इच्छाओं से भर जाता था। And if by chance he espied children playing on the open terrace, कि मान लो वो जैसे जासूसी करके देख रहा है ना, और अगर उसकी आंखें किसी और बच्चे से मान लो मिल गई हैं, संयोगवश अगर उसकी आंखें मिल गई हैं, तो वो खुली छत पर अगर वो खेलते हुए किसी को देख रहा है तो उसके दिल में बहुत ज्यादा दर्द, एक मतलब क्या होता है बच्चों, दर्द बहुत ज्यादा हो जाता था, मतलब दुख उसे फील होता था। एंड लॉन्गिंग, लॉन्गिंग क्या होता है, आरजू, आरजू मतलब इच्छाएं आ जाती थी उसके दिल में, मतलब वो वही है कि ना, आ, क्या बोल सकते हैं हम इसको, कि दूर खड़े होकर किसी को देख रहा है और वो चीज़ उसको भी करनी है, खेलना है, कूदना है, लेकिन वो घर में कैद होकर एक तरीके से रह गया है। सही है, समझ में आया यहाँ तक? कोई दिक्कत, कोनो परेशानी हो तो हमको बताइएगा जरूर। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> वन डे, एक दिन, he summoned up all his courage. Summoned मतलब इकट्ठा किया। क्या किया? अब इकट्ठा कैसे लिखेंगे? इकट्ठा। अब देखो, अब इसमें गलती होना तो मेरी गलती मत निकालना, ठीक है। इकट्ठा किया मतलब एकत्रित किया, एक तरीके से एकत्रित लिख देती हूँ मैं, एकत्रित तो ठीक लिख सकती हूँ, यस, ठीक है। सो, एक दिन उन्होंने क्या किया, हमारे फटीक ने क्या किया, अ, एकत्रित किया अपना सारा साहस। व्हाट इज करेज? साहस। तो वो कह रहा है एक दिन उसने अपना सारा साहस इकट्ठा किया एंड आस्क्ड हिज अंकल, और पूछा अपने मामा जी से, uncle when can I go home? Uncle मतलब मामा जी, मैं घर कब जा सकता हूँ? हिज अंकल आंसर्ड, उसके अंकल ने आंसर दिया, wait till the holidays come. वो कह रहे हैं इंतजार करो छुट्टियों का, जब तक छुट्टियां नहीं आती तब तक नहीं जाते, जा सकते। अगर लॉकडाउन लग गया तो छुट्टियां भी छुट, मतलब लॉकडाउन में ऐसा हो गया है कि ना छुट्टी भी नहीं है, कॉलेज भी है, एग्जाम भी देने पड़ रहे हैं, सारे काम एक साथ हो रहे हैं। But the holidays would not come till November, लेकिन उसे पता था कि जो छुट्टियां हैं वो नवंबर तक तो नहीं आने वाली। And there was a long time still to wait. और वो कह रहा है कि यार नवंबर तक तो छुट्टियां आएंगी नहीं और एक बहुत ही लंबा समय अभी भी बचा है इंतजार करने का। वन डे, एक दिन, Phatik lost his lesson book. एक दिन फटीक जो है वो अपनी लेसन बुक उसने गुमा दी।
Even with the help of books, he had found it very difficult indeed to prepare his lessons. वो कह रहे हैं कि एक दिन उसने अपनी लेसन बुक ही गुमा दी और मतलब कि even with the help of books, कि किताबों की मदद से भी he had found it very difficult, उसको लगती थी बहुत ज्यादा डिफिकल्ट, मुश्किल, indeed to prepare his lesson, कि वो किताबों की मदद से ही अपने लेसन बहुत मुश्किल से प्रिपेयर कर पाता था। नाउ इट वाज इम्पॉसिबल, और जब उसने वो लेसन बुक ही घुमा दिया तो अब तो ये असंभव हो गया था, क्योंकि डाउटनट तो था नहीं। Day after day, the teacher would cane him unmercifully. अब वो कह रहा है कि दिन प्रतिदिन जो टीचर थे वो उसको बहुत ज्यादा अनमर्सीफुली मतलब निर्दयता पूर्वक उसको ट्रीट किया करते थे। His condition become so abjectly miserable, even his cousins were ashamed to own him. कह रहा है उसकी जो दुर्दशा थी वो इतनी ज्यादा एब्जेक्टली मतलब, अ, बहुत निराशाजनक हो गई थी, मिजरेबल बहुत दयनीय हो गई थी। ये तो हो गया निराशाजनक, निराशाजनक, ठीक है, और मिजरेबल हो गया दयनीय। तो उसकी कंडीशन बहुत निराशाजनक और बहुत दयनीय हो गई थी, और उसके जो खुद के भाई बहन थे, उसके जो इवन खुद के कजिन्स थे, वो शर्मिंदा फील कर रहे थे कि भाई ये हमारा भाई है, ये कहने से भी। They began to jeer and insult him more than the other boys. उन्होंने खुद शुरू कर दिया था, उसके कजिन्स ने ही खुद शुरू कर दिया था, मामा मामा के बेटे होंगे ना वहां पे, उन्होंने खुद ही शुरू कर दिया था क्या करना, बेइज्जती करना उसकी। जियर मतलब मजाक उड़ाना, जियर मतलब उपहास करना, मजाक उड़ाना उन्होंने ही शुरू कर दिया था। He went to his aunt at last and told her that he had lost his book. अब अंत में वो अपनी मामी जी के पास ही गया कि भाई, उन्हें फिर उसने बताया कि मेरी जो वो है किताब है वो खो गई है। His aunt pursed her lips in contempt and said, You great clumsy country lout. मतलब एक तरीके से अब्यूज ही कर दिया उसको, गाली वाली दे दी कि उसकी आंटी ने एकदम से अपने होठ सिकोड़े कंटेम्प्ट में, मतलब घृणा करते हुए से, क्या किया इसने, और कहा यू ग्रेट क्लमसी, कि तुम महान क्लमसी मतलब बेढंगे, कंट्री लाउट मतलब गांव के गंवार, how can I afford with all my family to buy you new books, uh, books, new books 5 times a month. वो कह रहा है कि मैं, वो कह रही है मैं किस तरीके से अफोर्ड कर पाऊंगी। अफोर्ड मतलब क्या है कि भाई इतने पैसे वैसे नहीं है, मैं इसको नहीं अफोर्ड कर सकती, मतलब मेरे, मेरे बजट में नहीं है ये चीज़। तो कह रही मैं कैसे अफोर्ड कर पाऊंगी विद ऑल माय फैमिली, मेरी पूरी फैमिली के साथ, कि भाई मैं पूरा परिवार भी संभालूं और तुम्हें महीने में 5 बार नई किताबें भी ला कर दूं। That night on his way back from school, Phatik had a bad headache with a fit of shivering. अब उस दिन क्या हुआ कि जब उस रात on his way back from school, जब वो स्कूल से वापस आ रहा था, तो उस रात क्या हुआ वहां पर,
Phatik had a bad headache. Phatik को बहुत ही बुरा सरदर्द वहां पर फील हुआ। क्या फील हुआ? घर वापस आते समय फटीक को भयंकर सरदर्द के साथ, अ, शिवरिंग मतलब क्या होता है कि कांपना, एक कंपन जो है वो उसको फील हुई। अब मतलब हमें लग रहा है कि यहाँ पे फटीक की तबीयत खराब होने वाली है। फिट भी लिखा है यहाँ पे, फिट मतलब होता है दौरा पड़ना, ठीक है। He felt he was going to have an attack of malarial fever. उसे ऐसे लगा कि शायद उसके ऊपर, अ, मलेरिया जो बुखार होता है उसका आक्रमण होने वाला है। And his one great fear was that he would be a nuisance to his aunt. और सबसे बड़ा डर उसको क्या लग रहा था कि मैं अब मेरी आंटी जी के लिए क्या बन जाऊंगा और भी ज्यादा वो मुझे बेवकूफ कहेंगी। The next morning Phatik was nowhere to be seen. अगले सुबह देखें तो फटीक कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था। All searches in the neighborhood proved futile. पूरे आस पड़ोस में उसको ढूंढने के बाद उसकी जो खोज थी वो सभी बेकार गई, तुच्छ गई। ऑल, अरे वेट, हाँ, all searches in the neighborhood pu-, proved futile. The rain had been pouring in torrents all night, and those who went out in search of the boy got drenched to the skin. अब वो कह रहे हैं कि लोग बाग ढूंढने लगे पागलों की तरह, तो जो रेन मतलब कि जो बारिश हो रही थी वो किस प्रकार से हो रही थी, बहुत ही भयंकर मूसलाधार, हम कह सकते हैं कि पूरी रात बारिश होती रही और जो भी लड़के उसको ढूंढने के लिए गए वो पूरी तरह से भीग गए थे। ठीक है, okay. At last Bishambar asked help from the police. और आखिरी में बिशंबर ने क्या किया, पुलिस की मदद के लिए बोला कि भाई पुलिस की मदद चाहिए इसे ढूंढने के लिए, अदरवाइज ये हमें नहीं मिल रहा है क्योंकि सारी रात ढूंढ लिया। At the end of the day, police van stopped at the door before the house. और दिन के अंत में पुलिस की गाड़ी जो है वो रुकी। कहाँ पर, कहाँ पर स्टॉप हुई? दरवाजे पर, घर के सामने। It was still raining and the streets were all flooded. अब भी बारिश हो रही थी और जो सारी गलियां हैं वो उनमें बाढ़ आ गई थी। फ्लडेड मतलब बाढ़ आ गई थी। Two constables brought out Phatik in their arms and placed him before Bishambar. दो कांस्टेबल जो हैं वो फटीक को लेकर आए अपने हाथों में और उसको बिशंबर के सामने प्लेस रख दिया। He was wet through from head to foot, muddy all over his face and eyes flushed red with fever and his limbs all trembling. He was wet, वो पूरा भीग चुका था, सर से लेके पैर तक कीचड़ में भरा हुआ था, उसका फेस और उसकी आंखें कह सकते हैं कि हम फ्लश्ड रेड मतलब बुखार के कारण पूरी लाल हो चुकी थी, with fever and his limbs, और उसके जो लिम्ब्स थे, उसके जो अंग थे, सब वो कांप रहे थे। Bishambar carried him in his arms and took him into the inner apartments. Bishambar ने उसे अपनी गोद में उठाया और उसको घर के अंदर ले गया। When his wife saw him, she exclaimed, What a heap of trouble this boy has given us. Hadn't you better sent him home? अब वो कह रही है कि यार ये क्या, अ, मुश्किलों का ढेर ये जो लड़का है तुमने मुझे दे दिया है, क्या ये सही नहीं होगा कि हम इसको वापस इसके घर भेज दें?
Phatik heard her words <clears throat> and sobbed out loud, Uncle, I was just going home, but they dragged me back again. तो फटीक ने जैसे ये बात सुनी उसको बहुत ज़्यादा दुख हुआ, वो सुबकियां लेने लगा, बहुत ज़ोर ज़ोर से सुबकी ली उसने और बोला अंकल मैं जा ही रहा था, I was just going home, मैं घर ही जा रहा था, लेकिन वो लोग मुझे खींच कर वापस से यहाँ ले आए। The fever rose very high and all that night the boy was delirious. वो बुखार जो था उसका वो बहुत ज्यादा बढ़ गया उस रात, और वो जो लड़का है वो ऑलमोस्ट पूरी रात बेसुध रहा, मतलब बेहोश रहा। Bishambar brought in a doctor. Bishambar doctor को लेकर आया and Phatik opened his eyes, flushed with fever and looked up to ceiling and said vacantly, Uncle, have the holidays come yet? May I go home? तो बिशंबर जब डॉक्टर को लाया और फटीक ने अपनी आंखें खोली जो बुखार के कारण बिल्कुल लाल हो चुकी थी, उसने ऊपर ऐसे सीलिंग की तरफ देखा और वेकेंटली मतलब बिना कुछ सोचे समझे और उदास होकर और बेपरवाही से बोला कि अंकल क्या छुट्टियां अब तक नहीं आई हैं, क्या मैं घर जा सकता हूँ? Bishambar wiped the tears from his own eyes and took Phatik's lean and burning hands in his own and sat by him through the night. और बिशंबर को ये देख के ना मतलब उसकी आंखों में आंसू आ गए एकदम से, और उसने अपने ऐसे इस तरीके से आंसू पोछे, मामा थे उसके, तो उसने अपने आंसू पोछे और Phatik's lean and burning hand, जो पतले पतले और गर्म हाथ बुखार की वजह से हो गए थे, वो अपने हाथों में लिए और पूरी रात उसके पास बैठा रहा। The boy began again to mutter. जो लड़का था, फटीक था, वो वापस से बड़बड़ाने लगा। At last his voice became excited. और अंत में उसकी आवाज़ जो है वो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो गई। He cried, वो रोने लगा। Don't beat me like that, mother, I am telling the truth. मतलब वो बेहोशी में बड़बड़ा रहा था, मम्मी मुझे इस तरीके से मत मारो, मैं, मैं सच कह रहा हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। आप देख सकते हो कि एक तरीके से कितना ट्रॉमेटाइज है वो बच्चा, दिमाग पे कितना ज़्यादा असर पड़ रहा है उसके, सिर्फ छोटी सी चीज़ की वजह से कि उसकी मॉम ने वहां पर उसका पक्ष नहीं लिया, वो उसको अपने पास रख सकती थी लेकिन उसे भेज दिया वहां पर, और जो लव और अफेक्शन उसको चाहिए था वो उसकी मामी से उसे वहां पे नहीं मिला। ऑल टाइम एक्सप्लॉयटेशन, शोषण ही उसका वहां पर होता रहा, और अब वो मेंटली कितना ज़्यादा इल हो गया है। मलेरियल डिजीज तो बाद में होगा, वो दिमागी तौर पे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था। ठीक है। The boy began again to, ये हमने पढ़ लिया। The next day Phatik became conscious for a short time. अगले दिन फटीक को थोड़े सा होश आया, बट थोड़े से समय के लिए। He turned his eyes about the room as if expecting someone to come. उसने अपनी आंखें दौड़ाई चारों तरफ कमरे में, ये आशा करते हुए कि जैसे कोई आने वाला है। At last with an air of disappointment his head, his head sank on the pillow. और अंत में एक ऐसी हवा, किसकी? डिसअपॉइंटमेंट की। मतलब कि डिसअपॉइंटमेंट क्या होता है, हमें किसी से डिसअपॉइंटमेंट हो जाती है, अम, हिंदी वाला वर्ड क्या होता है इसके लिए, डिसअपॉइंटमेंट को हम हिंदी में क्या बोलेंगे, मतलब हम किसी से बहुत ज़्यादा, अ,
चलिए मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताती हूँ, मुझे वो हिंदी का वर्ड याद नहीं आ रहा है कि डिसअपॉइंटमेंट को हम बेसिकली हिंदी में क्या होता है ना, मतलब हमें जिससे ऐसी आशा नहीं होती और वो इंसान वैसा काम कर देता है तो हम डिसअपॉइंटेड फील करते हैं, ठीक है, कि मुझे तुमसे इस तरीके की उम्मीद नहीं थी और तुमने ऐसा काम कर दिया, ठीक है। तो वो डिसअपॉइंटमेंट उसे फील हो रही है कि वो किसी को ढूंढ रहा था कमरे में लेकिन वहां कोई नहीं था, इसीलिए वो डिसअपॉइंटेड फील कर रहा था। और उसका जो सर है वो वापस अपने पिलो में चला देता है, मतलब ऐसे रख लेता है। And he turned his face to the wall with a deep sigh, और अपना मुंह जो है वो दीवार की तरफ वो टर्न कर लेता है एक लंबी आह भर के। उसे याद आ रही है यार अपनी मम्मा की, बहुत हो गया। Bishambar knew his thoughts, Bishambar जानता था उसके विचार। And bending down his head whispered, और अपना सर ऐसे नीचे झुकाते हुए उसने फुसफुसाया, Phatik, I have sent for your mother, the day went by. वो कह रहे हैं फटीक, मैंने तुम्हारी मम्मा को बुलावा भेज दिया है, बुलाने लेने भेज दिया है, और वो दिन पूरा बीत गया। The doctor said in a troubled voice that the boy's condition was very critical. और जो डॉक्टर है वो बहुत ही ज्यादा परेशान भरी आवाज में क्या बोलता है कि लड़के की जो कंडीशन है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, ठीक है। Phatik began to cry out, Phatik जोर जोर से रोने लगा। By the mark 3 fathoms, by the mark 4 fathoms, by the mark. He had heard the sailor on the river steamer calling out the mark on the plumb line. Now he was himself plumbing an unfathomable sea. अब यहां पर देखो किस तरीके की चीज हो रही है, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है कि, अ, उसकी जो, अ, मेंटल हेल्थ है एक तरीके से वो बिगड़ चुकी है, राइट। और डॉक्टर भी यहाँ पर क्या बोल रहा है कि भाई इसकी जो हम कह सकते हैं कि हालत है ना इस समय पे वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, राइट। क्या है वो? बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, बहुत ज्यादा नाजुक है। तो वो उसकी मम्मी मम्मी को बुलावा भेज दिया है, लेकिन फटीक उतने ही समय में जोर जोर से चिल्लाने लगा, वह निशान 3 कदम, वह निशान 4 कदम, वह निशान। उस नदी में स्टीमर के नाविक को साहुल रेखा के पास यह बोलते हुए सुना था। ये बात वो चिल्ला रहा है जोर से। He heard the sailor on the river stream calling out the mark on the plumb line. इसका मतलब क्या है कि उस नदी में स्टीमर के नाविक को साहुल रेखा के पास यह बोलते हुए सुना था, और अब वो स्वयं को, मतलब कि अपने, he was himself plumbing an unfathomable sea, और अब वो अपने आप को एक अथाह साबर, मतलब हम कह सकते हैं कि वो अब ना खुद से एक बहुत ही गहरे सागर की गहराई एक तरीके से नापने की कोशिश कर रहा था। Later in the day, Fatik's mother burst into the room like a whirlwind and began to toss from side to side and moan and cried in a loud voice. और थोड़ी ही देर बाद उस दिन फटीक की जो मम्मा है burst into the room, दौड़ी दौड़ी आई, burst मतलब रोते रोते दौड़ी दौड़ी आई कमरे में एक whirlwind की तरह, whirlwind मतलब एक तूफान की तरह, and began to toss from side to side, और एक तरफ से दूसरी तरफ वो टॉस करने लगी, रोने लगी, बहुत जोर जोर से कराहने लगी, रोने लगी, चिल्लाने लगी। Bishambar tried to calm her agitation. Bishambar ने उसकी जो उत्तेजना थी, एजिटेशन थी, जो उसका आवेश था, उसको शांत करने की कोशिश की। But she flung herself on the bed and cried. लेकिन वो दौड़ कर, आपने पुरानी फिल्म, पुरानी फिल्में देखी होंगी जिसमें हीरोइन ऐसे आती है, नीचे से भागती हुई आएगी, इतनी सारी सीढ़ियां चढ़ेगी, फिर अपने कमरे में जाएगी, गेट बंद करेगी और उसके बाद बेड पर जाकर इस तरीके से मतलब कूद कर बेड पे लेट जाएगी और फिर हाँ, हाँ, हाँ करके वै-, वो वही सीन है, मतलब वैसे ही आई उसकी मम्मा भी, और इस तरीके से ही वहां बेड पर आकर वो रोने लगी। फटीक मेरे बच्चे, my darling, my sweetheart. Phatik stopped his restless movements for a moment. और फटीक जो है थोड़े समय के लिए उसकी जो रेस्टलेस, उसकी जो बेचैनी थी, रेस्टलेस क्या है यहाँ पर, बेचैनी थी, वो थोड़े समय के लिए रुक गई। His hands ceased beating up and down. He said ah, और उसके मतलब कि उसके जो हाथ थे वो ऊपर नीचे होने बंद हो गए। एंड ही सेड, और उसने कहा आह। The mother cried again. Mummy उसकी वापस से रोई। Phatik my darling, my darling. Phatik very slowly turned his head. Phatik ने बहुत धीरे से अपना सर जो है वो घुमाया। Without seeing anybody said, mother the holidays have come. और बिना किसी को देखे, मतलब उसने देखा भी नहीं अपनी मम्मी को, सिर्फ वो आवाज सुनी और वो कह रहा है मम्मी छुट्टियां जो हैं वो आ गई। लेकिन उसे मतलब कि उसे एक्चुअल में ये भी नहीं पता कि वो है कहाँ पर, ठीक है। अजीब अजीब सी चीजें बड़बड़ा रहा है, दिमाग में अजीब अजीब चीजें चल रही हैं। माँ की जैसे ही आवाज सुनी तो उसे लग रहा है कि नवंबर आ गया और वो कह रहा है कि माँ हॉलीडेज हैव कम, कि भाई छुट्टियां जो हैं वो आ गई हैं।